Imran Saifi motivational technology में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली हमारी हर वीडियो आप लोगों को प्राप्त हो सके। दोस्तों, आज हम उपस्थित है जिला मेरठ के ग्राम बिजोली में, और जैसे कि आप सभी दर्शकों को पता है कि ganga expressway का जो निर्माण और स्टार्टिंग पॉइंट है वो एन एच एन एच तीन सौ चौंतीस बिजोली से स्टार्ट पॉइंट दिखाया गया है। तो आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं हमारे किसान हैं, फार्मर है ऋषि त्यागी जी, जो बिजोली के रहने वाले हैं। तो आज हम इनसे चर्चा करेंगे ganga expressway को लेकर। जैसे कि ganga expressway बिजोली से स्टार्ट किया जा रहा है, तो इसके बारे में आप हमें बताइए।
पहले तो मैं माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, जिन्होंने इतना बड़ा प्रोजेक्ट बिजोली से शुरू किया। और बिजोली से एक्सप्रेसवे शुरू होने के साथ ही सबसे बड़ी चीज़ जो है, जिन बारह ज़िलों से एक एक्सप्रेस होके गुजरेगा, उन बारह ज़िलों में सभी को रोज़गार मिलेगा, कंपनियाँ लगेंगी बारह के बारह ज़िलों में, और बिजोली तो बिल्कुल एक तरह से शहर की तरह से बन जाएगा। स्टार्टिंग पॉइंट बिजोली से है और बिजोली में गोल चक्कर में लगभग दस हेक्टेयर ज़मीन ली जा रही है।
जी जी जी, दस हेक्टेयर करीब में।
दस हेक्टेयर के लगभग ज़मीन ली जा रही है।
जी
तो इससे क्षेत्र के आसपास काफ़ी रोज़गार मिलेगा, काफ़ी रोज़गार के अवसर मिलेंगे जब कंपनियाँ लगेंगी। और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये भविष्य में एन एच अट्ठावन तक जाएगा, ganga expressway एन एच अट्ठावन परतापुर से जुड़ेगा।
जी।
तो मुझे पूरा पूरा विश्वास है कि हमारे क्षेत्र की जनता का बहुत जल्द बहुत अच्छा और बहुत ही बढ़िया विकास होने वाला है। हमारे क्षेत्र की जो जनता है बहुत खुशहाल होने वाली है। ganga expressway को लेकर हमारे क्षेत्र की जनता बहुत ज़्यादा खुश है। पूरे मेरठ ज़िले में खुशी है, पूरे जितने भी बारह ज़िले आ रहे हैं सब में खुशी है। बहुत अच्छी तरह से सब लोग खुश हैं। मैं समझता हूं कि माननीय योगी आदित्यनाथ जी ने जो ये मील का पत्थर साबित होगा आने वाले समय में, जो ये ganga expressway की घोषणा की है। और इसमें जो है मुझे लगता है कि जून तक अभी
इस तरह से इन्होंने बताया है कि इस उद्योग, इस ganga expressway पर इतना उद्योग लगाया जाएगा जिससे यहाँ के क्षेत्र का विकास होगा। और दूसरी बात मैं आपसे पूछना चाहूँगा ऋषि त्यागी जी कि जैसे कि अभी फ़िलहाल ये एन एच तीन सौ चौंतीस से स्टार्ट पॉइंट कर दिया है, तो अब मुझे बताइए इस वक्त जैसे कि अभी यूपीडा ने अवनीश कुमार अवस्थी जी ये जो है, जो मुख्य सचिव है, उन्होंने अभी निर्देश दिए हैं डीएम एसडीएम को, तो मुझे बताइए प्रेजेंट में अब क्या, जैसे कि अभी तीन चार दिन पहले निर्देश हुए हैं, आदेश दिए हैं, क्या अभी फील्ड में कुछ कार्य, अब जैसे गोल चक्कर है आपके यहाँ पर, जैसे आप बता रहे हो दस हेक्टेयर के समथिंग आप बता रहे हो, क्या इसमें अब फिलहाल आपको फील्ड में कुछ कार्य अब इस प्रारंभ हुआ नहीं हुआ?
जी। जी बिल्कुल, इसमें फील्ड में कार्य प्रारंभ हो चुका है। कल हमारे यहाँ गोल चक्कर के लिए लेखपाल, कानूनगो वगैरह सभी सरकारी लोग आए थे और उन्होंने उसकी नापतोल शुरू कर दी है। उस कितने किसके पेड़ जा रहे हैं, कितना कोई स्ट्रक्चर जो भी बना हुआ है, जो भी इसमें जा रहा है, उसकी उन्होंने जो है दे, देख उसको जो है अपने देख रहे हैं वो, और उसको रिपोर्ट जो है वो ऊपर गवर्नमेंट को देंगे।
जी।
और उन्होंने नापना शुरू कर दिया, पेड़ की मोटाई नापनी शुरू कर दी है, कितने पेड़ जा रहे हैं किस किसान के, इस तरह से उन्होंने शुरू कर दिया है कल।
जी जी। मुझे एक चीज़ और बताइए, अब कब तक संभावना है, जैसे कि गंगा एक्सप्रेसवे में उत्तर प्रदेश के सीएम श्री योगी आदित्यनाथ जी ने जैसे सिक्स मंथ दिए हैं गंगा एक्सप्रेस में भूमि अधिग्रहण करने के लिए, क्या संभावना है कि सिक्स मंथ में ये हो जाएगा?
बिल्कुल, मुझे पूरा विश्वास है माननीय योगी आदित्यनाथ जी पे कि इसका शुभारंभ, इसका शिलान्यास, इसका भूमि पूजन गंगा दशहरे पर निश्चित रूप से हो जाएगा। और यूपीडा ने जो है अपना आदेश दिया है कि हमें जून तक हर हाल में सौ परसेंट ज़मीन एक्वायर करनी है, खरीदनी है।
आदेश दे दिया।
सौ परसेंट ज़मीन जितनी भी इस गंगा एक्सप्रेस में आ रही है वो जून तक खरीद लेनी है और उस उसके तुरंत बाद इसका गंगा दशहरा पे पूरी पूरी संभावना है। बल्कि योगी आदित्यनाथ जी घोषणा भी कर चुके हैं कि जून में हम इसका शिलान्यास करेंगे तो गंगा दशहरा पे इसका शिलान्यास हो जाएगा।
जी। तो दर्शकों, जैसे कि ऋषि त्यागी जी ने हमें बताया है कि गंगा एक्सप्रेसवे का शिलान्यास जो है जून में कर दिया जाएगा और अब फील्ड में भी अधिकारी आने शुरू कर हो गए हैं। और जिस तरह से इन्होंने बताया हमें कि पेड़ों की नपाई और सारे जितने ट्वेल्व वगैरह है किसानों के खेतों में लगे हुए वो एक्वायर की जा रही है। अब मुझे एक चीज़ और बताइए, अब जैसे कि आपके क्षेत्र में नपाई वगैरह चल रही है तो ये कितनी ज़मीन एक्वायर कर रहे हैं?
ये इसकी चौड़ाई 120 मीटर है गंगा एक्सप्रेसवे की।
जी।
गोल चक्कर में तो काफ़ी ज़मीन जा रही है, लेकिन गोल चक्कर से जो आगे चलेगा तो इसकी 120 मीटर चौड़ाई है। सेंटर से 60 मीटर इधर, 60 मीटर इधर वो नपाई कर रहे हैं और उसमें जितना भी स्ट्रक्चर आ रहा है उसकी रिपोर्ट वो तैयार कर रहे हैं और उसको अपना सरकार को भेजेंगे, वो यूपीडा को भेजेंगे।
जी।
ट्वेल आ रहे हैं, पेड़ आ रहे हैं, या किसी का कोई और कुछ बना हुआ है स्ट्रक्चर, किसी ने कोई छोटा मोटा कमरा बना रखा है अपना जंगल में, जो भी इसके बीच बीच में आ रहा है वो सब जो है उसकी रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं पटवारी वगैरह लेखपाल।
हम्म हम्म। ओके ओके।
कल हमारे यहाँ एसडीएम साहब भी आए थे।
एसडीएम साहब भी आए हैं गोल चक्कर पर बिजोली में जहाँ से स्टार्ट पॉइंट है वहाँ पर एसडीएम साहब भी आए हैं और चर्चा की गई है और जल्द ही इसका जो निर्माण है वो भी शुरू कर दिया जाएगा। ऋषि त्यागी जी, आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा और हमारे सभी दर्शकों को जानकारी जो आपने उपलब्ध कराई है आपके क्षेत्र में, और आप पर्सनली ही आप बिजोली के रहने वाले हो और आपके सामने ही ये सारी प्रक्रिया शुरू की गई है, तो बहुत अच्छा लगा। हमारे दर्शकों को भी आपसे मिलकर बड़ा अच्छा लगा होगा कि सारी जानकारी आपने उनको उपलब्ध कराई है। हमारे चैनल पर आपका आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपने हमें समय दिया, उसके लिए भी हम आपका तहे दिल से शुक्रिया कहते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद। मैं योगी आदित्यनाथ जी का एक बार फिर से दिल से और सभी क्षेत्रवासियों की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ योगी आदित्यनाथ जी को, जिन्होंने हमारे क्षेत्र के लिए विकास के झंडे गड़ेंगे इस क्षेत्र में। मुझे बिल्कुल गंगा एक्सप्रेस से लगता है कि पूरा क्षेत्र खुशहाल हो जाएगा, पूरे ज़िले में बारह ज़िले खुशहाल हो जाएंगे। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।